नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आप सारे लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, कई दिनों से मैं एक उलझन में था कि क्या मुझे jurisprudence का कोर्स लॉन्च करना चाहिए या नहीं चाहिए। रीजन सिर्फ इतना था कि इसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगेगा क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा है और बहुत कुछ पढ़ना है। और ये जो सब्जेक्ट है बिल्कुल ड्राई सब्जेक्ट है, इसमें जब तक आपका इंटरेस्ट डेवलप ना कराया जाए तब तक इस कोर्स को पढ़ना, इस सब्जेक्ट को पढ़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। मैंने अपने LAW के स्कूल में जब मैं LAW की पढ़ाई कर रहा था तब मैं jurisprudence से काफ़ी शुरुआत में तो डरता था, लेकिन जब मैं पढ़ना शुरू किया इसमें काफ़ी इंटरेस्ट आ गया। और उसके बाद जो ऑप्शनल पेपर होता है फिफ्थ या सिक्स सेमेस्टर में, वहां भी जाकर के मैंने jurisprudence 2 भी लिया क्योंकि मुझे मजा आता था इसको पढ़ने में। स्टूडेंट्स का काफ़ी ज़्यादा क्वेरी था कि सर आप प्लीज़ इसको शुरू कीजिए, जल्दी शुरू कीजिए क्योंकि एडमिशन हो गया है और क्लासेस कब से शुरू होंगी इसका कोई अता पता नहीं है और बहुत कम समय में आपको पूरा का पूरा सेमेस्टर कंप्लीट कराया जाएगा। तो फाइनली मैंने सिलेबस बनाया और फिर सबसे पहले तो मेंटली प्रिपेयर किया खुद को कि क्या पॉसिबल होगा मेरे लिए समय निकालना। फाइनली मेरे ऊपर इतना प्रेशर आ गया स्टूडेंट का कि मैंने सोचा कि एक कोर्स बना दिया जाए। आज इस वीडियो के माध्यम से कोर्स का क्या कंटेंट है, उस कंटेंट के बारे में आपको एक झलक, एक ओवरव्यू देने का प्रयास करता हूं। इसमें कुल मिलाकर के 8 टॉपिक हैं, आठों का आठों आपको पढ़ना पड़ेगा। और jurisprudence एक ऐसा सब्जेक्ट है, यदि आप इसको ढंग से नहीं पढ़ेंगे काफी ज्यादा परेशानी आपको बाद में फेस करने को मिलेगी। चाहे आप जुडिशियल सर्विस में जाएं, चाहे आप वकील बने, चाहे आप कहीं भी जाएं, क्योंकि jurisprudence जो है वो बेसिकली फिलोसफी ऑफ LAW है। LAW कैसे ओरिजिनेट हो गया, कहां से आ गया, कोई भी LAW है, कोई भी एक्ट है, क्यों है वो, क्या रीजन है इसके पीछे, इसके बारे में डील करता है jurisprudence. एक तरीके से कहा जा सकता है फिलोसफी ऑफ LAW कहां से आया ये, इसके बारे में। जाहिर सी बात है जब आप किसी चीज को क्वेश्चन करेंगे तो किस तरीके से करना चाहिए, कितना करना चाहिए, किसी चीज को इंटरप्रेट करना है कैसे करना है। यदि आप जज रहेंगे, आपके पास बहुत सारे लॉज हैं, उसको इंटरप्रेट करना है, कैसे करेंगे, अलग अलग इंटरप्रिटेशन हो सकता है अलग अलग जजेस के द्वारा। ये चीज आप सीखेंगे jurisprudence. Jurisprudence में यदि आपका ढंग से पकड़ होगा तो आप चीजों को बढ़िया तरीका से इंटरप्रेट कर सकते हैं, चीजों को अच्छे तरीके से डील कर सकते हैं, आंसर राइटिंग आपका अच्छा होगा, आर्गुमेंट्स अच्छे होंगे। बट ये ड्राई सब्जेक्ट है, फर्स्ट सेमेस्टर में लोग इसको लोड नहीं लेते हैं, एक तरीके से लगता है कि चलो हो जाएगा, किसी तरीके से पास हो जाएंगे। 60% से ज्यादा लोग फेल हो जाते हैं इसी कारण से कि ये समझ में नहीं आता लोगों को और सिलेबस बहुत ज्यादा है। तो इस कोर्स के माध्यम से हम आपको असिस्ट करेंगे, चीजों को जो कॉम्प्लेक्स चीजें हैं उसको समझाने का प्रयास करेंगे।
और इतना जरूर समझा दूंगा कि आपको परेशानी ना हो, आंसर लिखने में परेशानी ना हो। कई बार आप पढ़ रहे हैं दस दस पेज बीस बीस पेज पढ़ लिया और उसके बाद पता ही नहीं चल रहा कि क्या हो रहा है, तो <laughs> ऐसा नहीं होगा, आपको समझ में बहुत बढ़िया तरीके से आ जाएगा। ये कोर्स का जो स्ट्रक्चर है आपको नीचे दिख, यहाँ स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि major legal system of the world, पूरे विश्व में किस तरीके के लीगल सिस्टम को फॉलो किया जाता है, कहाँ एडवर्सेरियल सिस्टम है, कहाँ इनक्विजिटोरियल है, civil law, common law etcetera, हम डिटेल में पढ़ेंगे। इंडियन लीगल सिस्टम, फिर हम अपने भारत में क्या फॉलो करते हैं, ये दूसरे देश जो दूसरे विश्व के अलग अलग देश हैं उसका लीगल सिस्टम से अपना वाला कैसा, कैसे अंतर है, क्या डिफरेंस है, जानना चाहिए LAW स्टूडेंट को। इसके बारे में यहाँ पे बात होगी। ये रीडिंग्स हैं, कुछ रीडिंग्स जो DULLB के सिलेबस में जो इंक्लूडेड है वही रीडिंग्स यहाँ भी हम बच्चों को पढ़ाएंगे। फिर क्वेश्चंस, इससे कैसा क्वेश्चंस आएगा उसके बारे में भी हम बात करेंगे। ऐसा नहीं कि सिर्फ आप पढ़ लिया एग्जामिनेशन में पता ही नहीं चल रहा कि क्या लिखना है, ऐसा नहीं होगा। तो जो रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे उसको भी हम डील करेंगे। जैसे क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है कि discuss the major legal system of the world and their impact on development of India's legal system. विश्व के लीगल सिस्टम के बारे में आप बताइए जरा, और फिर इंडिया वाला कैसे हो गया इसके बारे में बताइए जरा। सिंपल सा क्वेश्चन है बट ये आ सकता है। What are the major components of Indian legal system, ऐसा आ सकता है। तो ये संभावित क्वेश्चन जो है जो आ सकते हैं इस टॉपिक पढ़ने के बाद, जो आपके शिक्षक दे सकते हैं कि जी इस पे बताइए आप प्रकाश डालें बीस नंबर का, पच्चीस नंबर का, तो भैया उसको भी हम डील कर लेंगे, ताकि इस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे तो आप आराम से उसको कर सकते हैं। फिर जो दूसरा जो हमारा यूनिट होगा वो है structure of Indian legal system, basic principle of law and rule of law. इसमें बहुत सारे सब टॉपिक्स हैं। Hierarchy of the courts, courts का क्या हायरार्की है, सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर है, उसके नीचे कौन वाला है, उसके नीचे कौन सा है, हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट के नीचे क्या है, ये सारा चीज डिटेल में आपको पढ़ना होगा। लीगल सर्विसेज एंड लोक अदालत, लीगल सर्विसेज क्या है, लोक अदालत का मतलब क्या होता है, रूल ऑफ LAW का मतलब क्या होता है, सेपरेशन ऑफ पावर का मतलब क्या होता है, इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टेट्यूट्स, कैसे स्टेट्यूट को इंटरप्रेट करते हैं, ये सब चीज पढ़ना होगा। इसमें बहुत सारे सब टॉपिक्स हैं, तमाम टॉपिक्स को हम पढ़ेंगे। अब मैं क्वेश्चन जो रिलेवेंट है उसको मैं एक एक करके नहीं बताऊंगा, आप चाहें तो स्क्रीन पे देख लीजिए। इस तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं सेमेस्टर एग्जामिनेशन में, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, कोई दिक्कत नहीं है। कोई जरूरी नहीं है कि आप डीयू से पढ़ रहे हो LAW तभी आप इसको ले सकते हैं, ऐसा नहीं है। jurisprudence हर एक कॉलेज में होता है, हर एक LAW, यदि आप LLB कर रहे हैं तो jurisprudence पढ़ना है, और लगभग लगभग सिलेबस सेम ही होता है। इसीलिए मैंने पूरा सिलेबस आपको यहाँ पे बता दिया है कि जाके देख लीजिए, अपना सिलेबस मैच कीजिए। यदि 90% के आसपास ये मैच हो रहा है आप इस कोर्स को ले सकते हैं, यदि नहीं मैच कर रहा है तो कोई बात नहीं। फिर इस तरीके की क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पे है। फिर तीसरा जो है सोर्सेज ऑफ LAW.
कहां से आ गया सोर्स, LAW आया कहां से, कोई तो सोर्स होगा, कहीं तो होगा। तो वो सोर्स कस्टम, लेजिस्लेशन, प्रेसिडेंट कैसे आया, कैसे मानेंगे, इस पे कैसे लिखना पड़ेगा आपको सब्जेक्टिव आंसर इसके बारे में। Legal profession in India, advocate act कब आ गया, उससे पहले बैरिस्टर बोलते थे, अटॉर्नी बोलते थे, प्लीडर बोलते थे, आज advocate बोल रहे हैं। क्या चेंजेस आ गए? एडवोकेट्स एक्ट 1961 आने के बाद क्या क्या परिवर्तन आ गया, ये सारी बातें हम इस टॉपिक में करेंगे ताकि आपको LAW का एक ओवरव्यू मिले कि अच्छा LAW ये होता है। मतलब jurisprudence यदि आप ढंग से पढ़ेंगे, किसी भी देश का आपके पास LAW ला करके दे दिया जाए, आप उसका इंटरप्रेट कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं। क्यों? पहले ही टॉपिक में बता दिया major legal system of the world, आपको समझ में आएगा। कहीं का LAW रहे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको रिलेट कर देंगे, अच्छा वहां तो ऐसे होता था, इस तरीके से। तो ये आपको अच्छा वकील, अच्छा जज बनने में सहायता करता है। और ये सब जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे रीडिंग्स है, इसको आपको पढ़ना होगा, क्वेश्चंस भी यहीं पे मौजूद है। फिर उसके बाद आता है जो पुराने लीगल फिलोसफर थे, किस तरीके से उनका सोच था। तो कुछ फिलोसफर्स के बारे में हमारे पास जो सिलेबस है हमारा उसके बारे में दिया गया है। जॉन ऑस्टिन के बारे में यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। एच एल हार्ट के बारे में पढ़ेंगे। जो जो टॉपिक आपके DULLB वाले में है उसको मैं यहाँ पे इंक्लूड करा हूँ। आगे पीछे थोड़ा बहुत हो सकता है, एक आध दो एक्स्ट्रा जरूर पढ़ा दूंगा, माइनस तो नहीं करूंगा। केल्सन का प्योर थ्योरी ऑफ LAW क्या है, इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है बीस बीस नंबर का, आप डिफाइन कीजिए इसको। जब तक पूरा कंसेप्ट को आप नहीं पढ़ेंगे, नहीं समझेंगे, पढ़ना एक बात है, समझना दूसरी बात, तब तक आप नहीं कर पाएंगे। उसके बाद फिर historical and sociological school of thought, Savigny है, रोस्को पाउंड है, ये सब अलग अलग थ्योरी दिए हैं, एक दूसरे से कोई मिलता जुलता है, कई थ्योरी एक दूसरे को कंट्राडिक्ट करता है। कई बार पूछ देंगे जी ये वाला और ये वाला में क्या डिफरेंस है, दोनों जब तक ढंग से आप नहीं समझेंगे क्वेश्चन नहीं बनेगा। क्वेश्चन इस तरीके के होंगे, आप चाहें तो देख सकते हैं। Judicial process applying theories of law, इस पे हम बात करेंगे। क्वेश्चन इस तरीके के होंगे, बड़ा आसान है, यदि आप समझ गए jurisprudence, मजा आ गया तो बड़ा आसान लगेगा, यदि नहीं समझे बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लास्ट में फिर concept of rights and duties, यदि किसी का राइट है तो किसी का ड्यूटी भी होगा। बड़ा बेहतरीन चीज है ये, समझ में नहीं आता है, समझ में यदि आ जाए तो आपको LAW मजा आएगा, LAW पढ़ने में, LAW को प्रैक्टिस करने में मजा आएगा, बट ये आसान नहीं है, इसके लिए आपको बहुत मेहनत करना पड़ेगा। मैं कोर्स लॉन्च करने से पहले यही सोच रहा था इसमें काफी मेहनत करना पड़ेगा, बट ठीक है, मैंने डिसाइड कर दिया कि करना है तो करना है। जो क्लासेस होंगी बेसिकली लाइव क्लासेस होंगी। लाइव क्लासेस जो है लेट इवनिंग में होंगी, आठ बजे के आसपास, क्योंकि सुबह तो मेरा, सुबह से शाम तक मैं कोर्ट में व्यस्त होता हूँ, मेरे पास समय नहीं होता। तो आठ बजे के आसपास कई बार प्लस माइनस थोड़ा बहुत कर लेंगे, लेकिन शाम में ही क्लासेस होगी। आप चाहें तो डिटेल्स जो है यहाँ पे देख सकते हैं। एक क्लास का ड्यूरेशन एक घंटे से डेढ़ घंटे के आसपास रहेगा। हफ्ते में तीन दिन हम क्लास करेंगे और उसके बाद टॉपिक्स को कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे। आपको भी बहुत मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि कोर्स मटेरियल जो है मैं आपको बताऊंगा और वो पूरा जो रीडिंग्स है जो भी ऊपर हमने देखा है उसको आपको पूरा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। हाँ, कोई दिक्कत होगा तो मैं हूँ, मैं समझाने के लिए हूँ। ये चीज़ आप देख लीजिएगा। ये चार पाँच महीने के आसपास ये कंप्लीट हो जाना चाहिए, उससे पहले ही कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे ताकि आपका एग्जामिनेशन से पहले ये कंप्लीट हो जाए। तो ये कोशिश रहेगी मेरी कि जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो जाए, तो उसमें कोई इशू नहीं है। चार पाँच महीने होने का मतलब ये हुआ कि जो भी कंटेंट्स होंगे जो लाइव क्लासेस में लूंगा उसका रिकॉर्डेड वर्जन आपके कोर्स में अपलोड कर दिया जाएगा, तो इसको आप एक्सेस कर सकते हैं पाँच छः महीने तक। मैं इसे और भी एक्सटेंड कर दूंगा यदि जरूरत पड़ेगा किसी स्टूडेंट को कि जी सर मुझे थोड़ा सा और टाइम चाहिए, तो मैं एक्सटेंड कर दूंगा। कोर्स पहले कंप्लीट हो जाएगा। इसका जो भी मटेरियल होगा आपके एप्लीकेशन पे, वहां आप उसको एक्सेस कर सकते हैं छः महीने के लिए, या यदि आप आपको और चाहिए एक्सटेंशन तो उसमें भी हम कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने टाइम बता दिया, क्लास का ड्यूरेशन बता दिया, कोर्स का ड्यूरेशन बता दिया, और ये जो है इसके अलावा और भी हमारे पास कोर्सेस हैं। Legal Drafting का कोर्स है जहाँ पे अभी सौ से ज़्यादा स्टूडेंट जो है मैं पढ़ा रहा हूँ। ज़्यादातर इसमें एडवोकेट्स हैं और lawstudents हैं जो किसी न किसी लॉ कॉलेज में पूरे भारत में पढ़ रहे हैं, और कई ऐसे हैं जो ऑलरेडी इनरोल्ड advocate हैं, जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो नए advocate इनरोल हुए हैं, जिनको असिस्ट मैं कर रहा हूँ अपने कोर्स के माध्यम से। Family Law का कोर्स है जिसमें Hindu law, Muslim law, domestic violence law, ये जो फर्स्ट सेमेस्टर में आपका है उसका भी हमारे पास कोर्स है, आप चाहें तो उसको भी जा करके देख सकते हैं। एक और हमारा जो है कोर्स है DULLB ENTRANCE EXAM 2022 का भी कोर्स था, अब 2023 का ऑलरेडी हमने लॉन्च कर दिया है। 2022 में ऑलरेडी मोर देन 50 स्टूडेंट्स का हुआ, 2021 में भी 50 से ज़्यादा स्टूडेंट्स का हुआ है, जो कि ऑलरेडी लॉ फैकल्टी में पढ़ रहे हैं या फिर देश के अलग अलग लॉ कॉलेज में पढ़ रहे हैं। तो ये सब चीज़ है, आप जाकर के देख लीजिएगा। और मेरे बारे में तो बताने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ा बहुत देख लीजिए, बाकी कोई इशू नहीं है। और ये जो कोर्स है ये बेसिकली मैं शुरू करूंगा एक जनवरी से, एक जनवरी से शुरू करूंगा और टू थ्री मंथ्स में इसे कंप्लीट करने का मेरा प्लान है, क्योंकि सिलेबस आपका ये भगाएंगे, क्योंकि अभी तो एग्जामिनेशन चल रहा है सेकंड थर्ड फोर्थ वाले का, तो जैसे ही शुरू करेंगे वो फटाफट कर देंगे, आपको समझ में नहीं आएगा, दिक्कत होगा। इसलिए इसको आराम आराम से पढ़ते हैं, इसको अभी से शुरू करके और इसको दो ढाई महीने में कंप्लीट करके, ताकि आपका एग्जामिनेशन बढ़िया हो और कंसेप्ट बढ़िया हो जाए। क्योंकि शुरुआत में ही फर्स्ट सेमेस्टर है, शुरुआत में ही यदि आपका एक्सपीरियंस खराब रहा तो पूरे तीन साल तक लॉ आपको बोझ होगा। और यदि लॉ को बोझ लेकर के पढ़ा ना मजा नहीं आएगा। जब तक LAW में इंटरेस्ट डेवलप नहीं हुआ आप इसे ढंग से नहीं पढ़ सकते। मेरी बात को समझिए, अपना एक्सपीरियंस है इसलिए मैं बता रहा हूं। LAW में आपको इंटरेस्ट आना ही चाहिए, और ये लाएगा कौन? टीचर। आशा करते हैं कि जो आपको टीचर मिलेंगे LAW के अलग अलग सब्जेक्ट के, LAW में इंटरेस्ट डेवलप आपको जरूर होना चाहिए। बाकी देखते हैं हमसे जो हो पाएगा हम करेंगे। तो बस इतना ही ओवरव्यू था, एक इंट्रोडक्टरी वीडियो था। बाकी जिनको इनरोल करना है एज सून एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सके। एक और चीज छूट गया प्राइस के बारे में, इसका पाँच हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया टोटल प्राइस है, जिसको हम तीन अलग अलग इंस्टॉलमेंट में दे सकते हैं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनके पास पैसे नहीं हो सकते हैं, इंस्टॉलमेंट में आप पे कर सकते हैं, दो दो हजार का पड़ेगा तीन इंस्टॉलमेंट, कोई इशू नहीं। मतलब पैसे के अभाव में किसी का एजुकेशन सफर नहीं होना चाहिए। अब पैसे इसलिए मैं लेता हूं क्योंकि पूरा का पूरा टेक्निकल टीम है जो हमारे अंडर काम करते हैं, उनको भी तो पैसा देना है। तो अल्टीमेटली कहीं ना कहीं इतना तो होगा रीजनेबल, जो रीजनेबल हो वो तो चार्जेस आपको देने होंगे। हमारे जो एक्स स्टूडेंट हैं जो किसी ना किसी कोर्स में इनरोल्ड होंगे, चाहे वो ड्राफ्टिंग वाले कोर्स में हो, चाहे वो Family Law वाले कोर्स में हो, चाहे हमारे DULLB2022 का जो कोर्स था और वहां से जो स्टूडेंट्स गए हैं पचास से ज्यादा वो होंगे, उनके लिए स्पेशल डिस्काउंट का प्रोविजन हमने बनाया है। टेन परसेंट डिस्काउंट उनको दिया जाएगा कोर्स परचेज करने के समय। वो आपको, आप जब हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट करेंगे तो आपको जो है वो कर दिया जाएगा। It's not a problem. जिनको लेना है आप मैसेज कर देंगे और अपना आप भेज देंगे कि जी मैं इस कोर्स में इनरोल था, आपको डिस्काउंट प्रोवाइड कर दिया जाएगा हमारी टीम के द्वारा। आशा करते हैं कि इसको हम जल्द ही शुरू करेंगे। एक तारीख को, एक तारीख को आठ बजे शाम में शुरू होगा और जल्द ही इसे कंप्लीट करेंगे। और मेरा विश्वास है कि इसमें जो भी स्टूडेंट इनरोल होंगे उनको कुछ ना कुछ ज़रूर फायदा होगा। बाकी जहां तक प्रैक्टिकल स्किल की बात है, इनकेस यदि इनको जो भी स्टूडेंट्स हमारे किसी भी कोर्स में है, यदि उनको प्रैक्टिकल एस्पेक्ट सीखना है, कई बार होता है कि कहाँ जाएं सीखने के लिए, कोई इशू नहीं। हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं चाहे किसी भी कोर्स में हैं, चाहे इंटर्नशिप करना हो, चाहे कुछ प्रैक्टिकल चीज सीखना है, मेरे साथ कोर्ट चलना है, व्हाटएवर, क्योंकि मैं फुल टाइम टीचर नहीं हूं, तो हमारे स्टूडेंट जो भी हैं जितना भी हो सकता है आप आइए, जब भी वैकेंसी हमारे पास होगी आप असेस कर सकते हैं, सीख सकते हैं, और इसी तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। और साथ क्या करना है, लीगल अवेयरनेस जो है देश में क्या करना है, स्प्रेड करना। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में। बहुत हो गया, आप इसको देख लीजिए, इसका जो कंटेंट है वो मैं कोर्स में ऑलरेडी अपलोड कर दिया हूँ, आप जाके कोर्स को देखिए, बाकी फिर आप अकॉर्डिंगली डिसाइड कर सकते हैं। चलिए फिर से मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।